नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, JANUARY 2023 इसका monthly current affairs लेकर के मैं आ चुका हूं आपके सामने। hindi और english दोनों लैंग्वेज में होगा और ये पार्ट वन है। पार्ट वन में हम लोग कवर करेंगे एक JANUARY से लेकर के पंद्रह JANUARY तक के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। बहुत ही ज़्यादा डिटेल के साथ होने वाली है और पूरे महीने का निचोड़ है, तो आप लोग पूरी बहुत ही केयरफुली वीडियो देखिएगा, ठीक है। monthly current affairs से डायरेक्टली क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भेटते हैं हूबहू सेम लैंग्वेज में, तो आप लोग पूरा निश्चिंत होकर के इसे फॉलो कर सकते हैं। hindi और english दोनों में कंटेंट रहता है। इसकी पीडीएफ और क्विज प्रोवाइड की जाती है। ऐसे ही पिछले सभी महीनों के पिछले तीन से चार सालों का भी अगर आप सॉल्व करना चाहोगे वो भी आपको मिल जाएगा mjt app पर। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, mjt app download कीजिए, फ्री क्विज सेक्शन में जाइएगा, फ्री पीडीएफ सेक्शन में जाइएगा, दोनों जगहों पर आपको कंटेंट मिलेगा monthly current affairs का, डेली weekly वगैरह सब कुछ आपको दिया जाता है। तो पहले वीडियो देख लो और उसके बाद इसकी क्विज जाकर के जरूर लगा लेना। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बन गए हैं लक्ष्मी सिंह। इनको नोएडा में नियुक्त किया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, Lakshmi Singh UP's first women commissioner who took charge as Noida police chief, ठीक है। नोएडा के पुलिस चीफ के रूप में इन्होंने, नोएडा को ही गौतम बुद्ध नगर के रूप में जाना जाता है, तो उसके ये पुलिस कमिश्नर ये बनी हुई हैं। इनके पति का नाम है राज राजेश्वर सिंह। ये भी नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहले ईडी में अधिकारी थे और अभी सरोजिनी नगर से भाजपा के ये विधायक हैं, ठीक है ना। आगे, भारत में पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा दिसंबर 2023 में कहां पर शुरू की जाएगी? देखो ये अंडर वाटर मेट्रो है और इसको मैं आपको हमेशा रिवीजन करवाता रहा हूं। अंडर वाटर मेट्रो जब भी पूछा जाए तो आप बताएंगे कोलकाता में, हुगली नदी में कोलकाता में अंडर वाटर मेट्रो चलाई जाएगी, लेकिन दिसंबर 2023 तक अभी टाइम लगेगा इसको चालू होने में। तो अभी ये फिर से रिसेंटली चर्चे में है, न्यूज़ में है। जब इससे पूछा गया कि कब तक ये कंप्लीट होगी तो चर्चे में आया कि दिसंबर 2023 तक ये रनिंग पोजीशन पर आ जाएगी। अच्छा, मेट्रो की बात हो रही है तो मेट्रो से जानो, उन्नीस सौ चौरासी में सबसे पहले भारत में मेट्रो की शुरुआत हुई और कोलकाता में ही पहली बार मेट्रो चलाई गई, ठीक है। दूसरी वाली मेट्रो सन 2002 में दिल्ली में चलाई गई और दिल्ली मेट्रो से ही मैं आपको हमेशा याद करवाता हूं कि पहली ड्राइवरलेस मेट्रो भारत की ये दिल्ली में ही चलाई गई, ठीक है। ड्राइवरलेस मेट्रो याद रखिएगा। यूपी की पहली मेट्रो पूछा जाए तो आप बताएंगे लखनऊ मेट्रो यूपी की पहली मेट्रो है, ठीक है ना। आगे, अच्छा, ई श्रीधरन जो है ना, ई श्रीधरन, इनका भी नाम याद रखिएगा, ई श्रीधरन ये कौन है? Metro man of India, metro man of India. आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, अभी रिसेंटली इंटरनेट के जो जनक हैं भारत के, फादर ऑफ इंटरनेट, वो इंडियन इंटरनेट, उनका निधन हुआ है, उनका क्या नाम था? देखते हैं कौन कमेंट करके बता पाता है।
तो हावड़ा और कोलकाता के बीच में चलेगी, हुगली नदी में चलेगी, हुगली नदी भी इंपॉर्टेंट है। अगला, आंध्र प्रदेश ने पाठ्य पुस्तकों में फातिमा शेख का पाठ्यक्रम शामिल किया। फातिमा शेख थी कौन? फातिमा शेख दोस्तों ये एक स्वतंत्रता सेनानी तो थे ही, और साथ ही साथ ये भारत की पहली मुस्लिम शिक्षिका भी बनी थी। इन्होंने दोस्तों उस टाइम पर सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा ज्योतिबा फुले के साथ मिल करके एक टीचिंग इंस्टीट्यूट में जुड़े थे और ये बनी थी पहली मुस्लिम शिक्षिका, ठीक है ना। उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ हो गया है, अठारह सौ अड़तालीस के टाइम पर, ठीक है ना। आगे, भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल ब्रिज कहाँ खोला गया? ये खोला गया गोवा में। पहला वाला जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, चिनाब नदी पर बन रहा है, चिनाब नदी पर, और दूसरा वाला गोवा में अभी हाल ही में खोला गया है। ये केबल ब्रिज होता है। केबल ब्रिज क्या होता है? जो ब्रिज केबल से टिके हुए होते हैं, ठीक है ना। तो ये second largest cable stayed bridge bridge है जो कि जुआरी रिवर पर है। जुआरी रिवर कहाँ पड़ता है? गोवा में पड़ता है। तो इसका अभी उद्घाटन किया गया। अच्छा, एन एच सिक्सटी सिक्स को जुआरी नदी के ज्वारीय भाग पर ये कनेक्ट करता है और नेशनल हाईवे 66 पर बना है, तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक। गोवा जो आता है ये कोंकण रेलवे के तहत आता है, तो कोंकण रेलवे ब्रिज के कुछ नीचे नीचे की ओर ये भी है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो अब किस टीम से खेलने का फैसला लिए हैं? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि दुनिया के सबसे ज्यादा इंटरनेशनल मैच में गोल करने वाले खिलाड़ी हैं और ओवरऑल भी सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी हैं, ये अब अल नासर से खेलेंगे। कहां से? अल नासर। अल नासर दोस्तों एक सऊदी अरेबियन टीम है, सऊदी अरेबियन टीम है, ठीक है ना। और एशिया में अब पहली बार ये जाकर के एशियन टीम से किसी खेलेंगे और दुनिया में आज तक की सबसे बड़ी डील हुई है ये, ठीक है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो की। एक तो दुनिया के सबसे अमीर, सबसे ज्यादा कमाई करने वाले ये एथलीट हैं ही, और इनको अब और खूब भर करके पैसा मिला हुआ है। ये अल नासर के लिए 2025 तक 200 मिलियन यूरो पर ईयर के अधिक पर ये डील किए हुए हैं फाइनल, ठीक है। यानी कि अभी लगभग सोचो 2023, 24, 25, तीन साल में 600 मिलियन यूरो तो ये यहीं से कमा जाएंगे, ठीक है, बिना किसी स्पॉन्सरशिप और ब्रांडिंग को जोड़े। फिलहाल मैनचेस्टर यूनाइटेड से खेलते थे, वहां से हटे और पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं, पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं, इनका भी नाम आपको याद रखना है। वैसे भी फीफा वर्ल्ड कप हुआ, फीफा वर्ल्ड कप पिछले महीने में हालांकि हमने कवर किया था अच्छे से। फीफा वर्ल्ड कप जीता किसने? अर्जेंटीना ने जीता है, अर्जेंटीना ने जीता है, लियोनेल मेसी वाली टीम, ठीक है, फ्रांस को हरा करके। यहाँ पर आप देख पाओ थोड़ा सा आंकड़ा है इससे रिलेटेड, पर सेकंड ये पाँच दशमलव पाँच जीरो यूरो कमा रहे हैं। अगला, ब्लूमबर्ग के अनुसार एशियाज बिजिएस्ट ड्रीम मेकर कौन है? ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आई, उसमें बताया गया एशिया में सबसे बिजिएस्ट ड्रीम मेकर हैं गौतम अडानी। यहाँ पर बिजिएस्ट ड्रीम मेकर ये मतलब नहीं समझिएगा कि सपने देखने में बिजी हैं। एशियाज बिजिएस्ट ड्रीम मेकर का मतलब ये हुआ कि ये जो ईयर गुजरा अभी 2022 का साल, इसमें इन्होंने सबसे ज्यादा एक्विजिशन या फिर कहें कि उसमें इन्वेस्टमेंट या फिर कहें कि कोई प्रोजेक्ट लॉन्च करना सबसे ज्यादा इन्होंने किया हुआ है। इसीलिए बिजिएस्ट का, एशिया का सबसे बिजिएस्ट पर्सन, बिजिएस्ट इनको ड्रीम मेकर के रूप में चुना गया है ब्लूमबर्ग के द्वारा। इनमें अगर देखा जाए तो देखोगे आप ये थोड़ा सा 2022 में संपत्ति इनकी दस दशमलव जीरो एक लाख करोड़ हो गई है। साल की शुरुआत में छह दशमलव तीन सात लाख करोड़ थी, लेकिन अंत आते आते दस दशमलव जीरो एक लाख करोड़ की हो गई है। 2022 में इन्होंने तीन दशमलव छह नौ लाख करोड़ रुपए जोड़े हैं। और बाकी के जो हैं अगर वो उसमें देखा जाए नौ अमीरों की संपत्ति जो है वो 26 लाख करोड़ रुपए घटी हुई है। ठीक है, दुनिया भर में रिसेशन है, दुनिया भर में सब कुछ चला है, लेकिन अडानी ग्रुप जो है लगातार बढ़ता जा रहा है। और यही वजह है कि एशिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन है, दुनिया के थर्ड रिचेस्ट पर्सन है आज के टाइम पर। अगला, हाल ही में किस देश ने अपने क्रिकेटरों के लिए डेक्सा टेस्ट अनिवार्य किया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल ही में दोस्तों भारत ने अपने क्रिकेटर्स के लिए योयो टेस्ट तो पहले से होता ही था, अब डेक्सा टेस्ट को भी मैंडेटरी कर दिया है। डेक्सा टेस्ट भी जो होगा ये भी खिलाड़ियों को पास करना होगा। डेक्सा टेस्ट क्या होगा? ये बेसिकली दोस्तों देखा जाएगा कि आपकी हड्डी कितनी मजबूत है। ऐसा तो नहीं है आप खेलते खेलते चोटिल हो जाओगे और लंबी चोट पड़ी जाएगी और आप फिर लंबे समय के लिए टीम से बाहर हो जाओगे, ऐसे में नुकसान हो जाता है भाई। आपको बहुत सारी चीजें देख करके सिलेक्ट किया गया रहता है। तो योयो टेस्ट होता था ये फिटनेस को देखने के लिए, इसमें दौड़ाया जाता था, देखा जाता था कि आपकी फिटनेस कैसी है, कितने सेकंड में कितना आप दौड़ पाते हो। और यहाँ पर अब डेक्स्टा, डेक्सा टेस्ट होगा जिसमें यह देखा जाएगा कि आपकी हड्डी कितनी ज्यादा मजबूत है, ठीक है ना। तो बीसीसीआई ने यह फैसला लिया है। बीसीसीआई बोले तो board of control for cricket in India, इसके नए अध्यक्ष बने हैं, कौन है? रोजर बिन्नी। रोजर बिन्नी यही हैं, बिल्कुल। ये किसके पिताजी हैं? स्टुअर्ट बिन्नी के, स्टुअर्ट बिन्नी के, ठीक है। स्टुअर्ट बिन्नी अभी ये तो मतलब हम लोग के जमाने के हैं, इनके पापा जो थे वो हम लोग के पापा के जमाने के खिलाड़ी थे। अगला, हाल ही में जारी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार 2019 की तुलना में 2021 में सड़क दुर्घटना में कितने प्रतिशत की कमी देखने को मिली है? तो एक वार्षिक रिपोर्ट जारी हुई, इसमें बताया गया कि 2019 की तुलना में 2021 में सड़क दुर्घटनाओं में 8.1% की कमी देखने को मिली है। Road accident decreases by 8.1 in year 2021 as compare to 2019।
2019 की तुलना में, ठीक है ना। अच्छा, एक एक चीज और कहा गया है, सड़क दुर्घटनाएं तो कम हुई हैं, लेकिन मरने वालों की संख्या जो है ना इसमें वृद्धि हुई है। यानी जो लोग लपेटे में आए हैं वो अच्छे से आए हुए हैं, एक्सीडेंट की संख्या तो कम है, लेकिन जो लोग भिड़े हैं ना वो कायदे से भिड़े हैं और उसके बाद चले भी गए हैं ऊपर। फिलहाल नितिन जयराम गडकरी जी ये सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। इन्होंने वादा भी किया है देश की जनता से कि 2025 तक भारत को पेट्रोल से मुक्त कर देंगे। अगला, मांगदेछू जल विद्युत परियोजना किस देश को सौंपी गई? मांगदेछू जल विद्युत परियोजना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जब से ये बन रहा है, जब से भारत इसको बना रहा है, बहुत एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। एक्चुअली में भारत ना भूटान में जाकर के एक प्रोजेक्ट बना रहा है, एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, ये जल विद्युत परियोजना है, मांगदेछू जल विद्युत परियोजना। और बीच में एक बार और चर्चे में आ गया था जब लंदन ने इसको अवार्ड दे दिया था, ठीक है, बेस्ट इंजीनियरिंग अवार्ड दे दिया था इसको, लंदन में मिल गया था, तो इस वजह से और ज्यादा चर्चे में आ गया था, ठीक है। तो इंडियन बैक्ड ये 720 मेगावाट की मंगदेचू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। इसको ब्रूनेल मेडल मिला था 2020 में, ठीक है, इंस्टीट्यूट ऑफ सिविल इंजीनियर्स के द्वारा। भारत में, भारत की भूटान में राजदूत कौन है? सुधाकर दलेला। तो भारत ने इसे भूटान को अब फिलहाल के लिए सौंप दिया है। अगला, ब्राजील के राष्ट्रपति कौन बने? ब्राजील के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं लूला डिसाल्वा। ये प्रेसिडेंट बने ही थे कि एक हफ्ते बाद बवाल शुरू हो गया। असल में जायर बोल्सनारो को ये बहुत ही कम अंतर से हराए, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे Lula sworn as Brazil president, ठीक है, बोल्सनारो की जगह पर ये आए हुए हैं, लेकिन इनका जो अंतर था जीतने का वो बहुत ज्यादा कम था और इसी वजह से वहां की जो जनता है और जो बोल्सनारो के जो सपोर्टर हैं वो इस चुनाव नतीजे से सहमत नहीं है और इस वजह से उन्होंने संसद तक पर जाकर के कब्जा कर लिया था। बहुत बवाल हो गया था। अभी जैसे यूएसए में एक बार हुआ था नहीं, ट्रंप वाले जो थे वो जाकर के संसद पर कब्जा कर लिए थे, ऐसे ही इनके भी जो सपोर्टर थे जायर बोल्सनारो के, वो जाकर के संसद पर कब्जा कर लिए थे। इमरजेंसी लगानी पड़ गई, ठीक है, लूला डे साल्वा का। फिलहाल अभी शांत है मामला। ब्राजील के बारे में अगर बात करें तो ब्रासीलिया इसकी राजधानी है और ब्राजीलियाई रियाल इसकी मुद्रा है। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है, दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा देश है और चिली और इक्वाडोर को अगर छोड़ दें तो ये दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में ना सभी से अपना बॉर्डर शेयर किया करता है ब्राजील। क्लियर। अगला, इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने? तो दोस्तों वो बन गए हैं अजय कुमार श्रीवास्तव। एक्चुअली में इनको इनके कार्यकाल का विस्तार मिला हुआ है। Ajay Kumar Srivastava Indian Overseas Bank के अब ये नए एमडी और सीईओ होंगे, ठीक है। ये हैं अजय और अजय कुमार श्रीवास्तव।
ओके, इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी, चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है और इनको अगले तीन साल के लिए नियुक्त कर दिया गया है। हाल ही में वर्ष के तीनों विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? इसको जीता दोस्तों मैग्नस कार्लसन ने। मैग्नस कार्लसन नॉर्वे की ये शतरंज के खिलाड़ी हैं, दुनिया के सबसे ज्यादा बेस्ट खिलाड़ी हैं, नंबर वन पर रहते ही हैं हमेशा। तो इसने इन्होंने तीसरी बार चैंपियनशिप जीत लिया है, तीन तीन चैंपियनशिप। ध्यान से समझो फिर से, इन्होंने एक अद्भुत रिकॉर्ड बनाया है। देखो साल भर में होती है तीन बड़ी चैंपियनशिप चेस की, और वो तीन बड़ी चैंपियनशिप ना ये पिछले तीन साल से लगातार जीतते आए हैं, यानी तीन तीन चैंपियनशिप तीन बार जीतने का एक अलग से ही रिकॉर्ड बन गया इनके पास। हैट्रिक की हैट्रिक लगा दी है ये, ठीक है। तो मैग्नस कार्लसन सबसे खतरनाक खिलाड़ी हैं। 2014 में इनने इन्होंने अपनी करियर की हाईएस्ट रेटिंग हासिल की अट्ठाईस सौ बयासी, और 2010 में ही हालांकि ये ग्रैंड मास्टर बन गए थे, क्योंकि 2010 में ही इनके 2500 पॉइंट पूरे हो गए थे, तो इन्होंने जीता है। अच्छा, अभी वर्ल्ड ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप का खिताब हुआ, उसको भी इन्होंने जीत लिया। इससे पहले वर्ल्ड रैपिड चैंपियनशिप जीता था इन्होंने। शतरंज से संबंधित शब्दावलियों की बात करें तो गैम्बिट होता है, मूव होता है, स्टिलेमेट होता है, चेक होता है, चेक एंड मेट होता है, ग्रैंड मास्टर होता है, कैसलिंग होता है। ये सभी शतरंज से संबंधित शब्दावलियां हैं। खेलों से संबंधित शब्दावलियों पर मैंने आपको वीडियो दी हुई है, आप उसको सर्च करेंगे तो मिलेगा, आप देख सकते हो। विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य कौन बना? वो बन गया है उड़ीसा। उड़ीसा में अब क्या होगा ना कि अगर आपके पास या आपके दादा पिताजी इन सब के पास कोई विंटेज वाहन है, कुछ इस प्रकार से अगर वाहन है, ठीक है, जो पुराने जमाने में हुआ नहीं करती थी इस टाइप की, तो वो अब एक्चुअली में रोड पर नहीं अलाउ की जाती थी, क्योंकि उनका जो मानक हुआ करता था उस टाइम पर प्रदूषण के मानक के अकॉर्डिंग वो बहुत ज़्यादा प्रदूषण पैदा करती थी। लेकिन अब यहाँ पर नवीन पटनायक जी जो कि उड़ीसा के सीएम हैं, उन्होंने अलाउ कर दिया है कि एक दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाओ और आपको भी मौका मिलेगा, आप रील्स वगैरह बनाने के लिए इसका यूज अब कर सकते हो, मतलब रोड पर ही उतार सकते हो आप। अगला, हाल ही में आयुष आयुष मंत्रालय ने आयुर्वेद पेशेवरों के लिए आर एंड डी को बढ़ावा देने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया? तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने अभी स्मार्ट नाम से आयुर्वेद पेशेवरों को रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए कार्यक्रम शुरू किया है। स्मार्ट कार्यक्रम, स्मार्ट प्रोग्राम, यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है टाइम्स ऑफ इंडिया का। स्मार्ट का मतलब होता है scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching professionals, ठीक है। तो जो आयुर्वेद के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको ट्रेनिंग इसके थ्रू दी जाएगी, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, इसको याद रखिएगा। आयुष मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। आयुष के बारे में आपको फुल फॉर्म भी बताया गया है, इसका भी फुल फॉर्म पूछा जाता है। आयुष का मतलब होता है आयुर्वेदा, योग चिकित्सा, यूनानी चिकित्सा, सिद्ध चिकित्सा और, और होम्योपैथी, ठीक है ना। अगला, हाल ही में चीन ने चिंग गांग को अपना नया विदेश मंत्री नियुक्त किया। वो किस देश में चीन के राजदूत हैं? तो चिन गांग ये दोस्तों अमेरिका में है चीन के राजदूत, और चाइना ने भारत से सीख लेते हुए भारत की तरह ही, क्योंकि भारत के विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर जी हैं। वो पहले क्या थे? वो पहले विदेश सचिव थे, ठीक है। उससे पहले क्या थे? राजदूत थे। तो उनको क्या होता है कि वो पढ़े लिखे हैं, मतलब एक आईएएस लेवल के अधिकारी हैं, तो वो इस वजह से अच्छे अच्छों को पटकते रहते हैं, ठीक है, दुनिया भर के मंच पे, चाहे अमेरिका हो, चाहे रसिया हो, यूक्रेन हो, मतलब पाकिस्तान हो, ब्रिटेन हो, सबको ये सबक सिखा दिए, ठीक है, अपनी नीतियों की वजह से। इन्हीं को देख करके ही अब चाइना जो है वो कॉपी करने की कोशिश कर रहा है। और चाइना क्या कर रहा है कि अमेरिका में जो उसका राजदूत है उसको अपना विदेश मंत्री नियुक्त कर दिया है। फिलहाल देखते हैं क्या होता है, आगे बढ़ते हैं। तो वांग यी जो कि पूर्व विदेश मंत्री थे उनको थोड़ा सा और प्रमोट कर दिया है इन्होंने। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों सुखाश्रय, मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना शुरू किया हिमाचल प्रदेश ने। इसके तहत क्या होगा, हिमाचल प्रदेश में अभी कांग्रेस की नई नई सरकार बन करके आई हुई है और सभी विधायक और मंत्री जो नए नए शपथ लिए हैं उनसे कहा गया है कि अपनी जो पहली सैलरी पालना, पहली वाली सैलरी, तो उसको क्या करना कि उठा करके इस कोष में डाल देना सब लोग, और इस कोष का यूज करेंगे हम लोग गरीबों की मदद करने के लिए, ठीक है। तो ये हिमाचल प्रदेश के जो नए सीएम हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, इन्होंने अनाउंस करके बताया है कि जरूरतमंद बच्चों और निराश्रित महिलाओं को हायर एजुकेशन सुविधा प्रदान करने के लिए ये एक सौ इक्कीस, एक सौ एक करोड़ रुपए हम बटोर रहे हैं और इसमें सब लोग अपनी अपनी पहली पहली सैलरी जो है दान करो। अगला, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किस अनुपात में सुनाए गए फैसले ने 2016 में हुई नोटबंदी को वैध करार दिया? तो सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों अभी फोर इस टू वन के रेशियो में एक वर्डिक्ट सुनाया जिसमें यह बताया कि नोटबंदी का जो फैसला था वो सही था, ठीक है। इसमें केवल एक जो मत पड़ा है, एक जो न्यायाधीश है सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने इसके विपक्ष में मत डाला, मतलब उनके अनुसार नोटबंदी सही नहीं थी, बाकी सभी के अनुसार नोटबंदी का फैसला सरकार का जो था वो हित में था जनता के। अच्छा, ये जो एक जो जज है उनका नाम क्या है? उनका नाम है justice B V Nagarathna. Justice B V Nagarathna दोस्तों भारत की ये पहली महिला मुख्य न्यायाधीश आपको दिखेंगी। कब? 2027 में भारत की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश, यानी सुप्रीम कोर्ट की ये महिला मुख्य न्यायाधीश बनने जा रही हैं, ठीक है, 2027 में। चलिए अगला, तो यहाँ पर ये पांच जजों की बेंच थी, पांच जजों की नाम आपसे पूछा जाएगा अगर तो आप बता दीजिएगा justice Abdul Nazeer, justice B R Gavai, justice A S Bopanna, justice V B Subramaniam और जस्टिस बी वी नागरत्ना। इन्होंने ही अपोज किया है, बाकी सबने सपोर्ट किया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 8 नवंबर 2016 को दोस्तों 500 और 1000 रुपए के नोटों को चलन से बाहर किया था, यानी नोटबंदी करी हुई थी। आप लोग परेशान ना होइए, ये पूरा का पूरा जो पीडीएफ होता है डिटेल कंटेंट के साथ, ये भी आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो आप आप टेलीग्राम ग्रुप चाहे ज्वाइन कर लो, और अगर आप चाहते हो कि हर एक महीने की पास जाया करे तो आप mjt ऐप अपने पास रखो। mjt ऐप पर आपको सभी महीने की ई बुक हुआ, सभी महीने की पीडीएफ हुई, सभी महीने की क्विज हुई, सारा कुछ मिल जाएगा। तो आप MJT app Google Play Store से डाउनलोड करके रखो, ये वाली भी डिटेल पीडीएफ आपको वहीं पर भेजी जाएगी। अगला, सार्वजनिक उद्यम सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार शीर्ष लाभ कमाने वाली कंपनी कौन बनी? तो अभी सार्वजनिक उद्यम सर्वेक्षण की एक ही एक रिपोर्ट आई है, इसमें बेसिकली बताया गया है कि भारत की जो कंपनियां हैं, सरकार की जो कंपनियां हैं सार्वजनिक उपक्रम की, उसमें कुछ महारत्न भी हैं, कुछ नवरत्न भी हैं। इसमें पूछा गया है कि सबसे ज्यादा प्रॉफिट गेन करने वाली 2021-22 में कौन सी कंपनी है? तो दोस्तों सबसे ज्यादा प्रॉफिट गेन करने के मामले में ओएनजीसी है टॉप पर, ठीक है ना। सबसे ज्यादा प्रॉफिट ओएनजीसी ने बनाया है। ओएनजीसी के बाद इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने बनाया हुआ है, ठीक है, आईओसीएल ने। ओएनजीसी बोले तो oil and natural gas corporation of India. ONGC की स्थापना 1956 में हुई थी, देहरादून में इसका हेडक्वार्टर है और अरुण कुमार सिंह जी इसके भी नए अध्यक्ष इसके बनाए गए हैं, महानिदेशक बनाए गए हैं। अगला, हाल ही में अहमदाबाद दिल्ली के बीच चलने वाली संपर्क क्रांति ट्रेन का नाम बदल करके क्या रखा गया? तो अहमदाबाद और दिल्ली के बीच चलने वाली जो संपर्क क्रांति एक्सप्रेस है, इसका नाम अब अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया गया है। अक्षरधाम एक मंदिर है, आपको पता है, दिल्ली में स्थित है और उसी के नाम पर अब ये होगा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, ठीक है ना, अक्षरधाम एक्सप्रेस। रेलवे मिनिस्टर ने इसकी घोषणा करी हुई है। रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव जी। हाल ही में कहां पर दुनिया की दूसरी हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च करी गई है? किस देश के द्वारा लॉन्च की गई है? तो दोस्तों दुनिया में दूसरी हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन चाइना ने लॉन्च करी। पहली बार जर्मनी ने लॉन्च किया था, पहली दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन, दूसरी चाइना लॉन्च किया है। लेकिन चाइना वाला जो है ना, इससे तेज लॉन्च किया है। मतलब जर्मनी की अगर बात करें तो जर्मनी की जो स्पीड थी वो एक सौ अड़सठ अड़तीस किलोमीटर पर आवर की हुआ करती थी, लेकिन यहाँ पर जो चाइना में लॉन्च की गई है इसकी स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर की बताई जा रही है, मतलब उससे फास्ट है ये चलती है, ठीक है। अगला, ये सारी चीजें हैं, डिटेल हैं। अगला, अच्छा आप लोग के लिए ना स्टैटिक जीके की ई बुक लाई गई है। अब इस स्टैटिक जीके में देखो आप लोग का डिमांड बहुत पहले से हुआ करता था कि सर ये करंट अफेयर तो तैयार हो जाता है, स्टैटिक जीके में समझ नहीं आता है कि क्या-क्या चीज़ पढ़ें, कहाँ-कहाँ से पढ़ें, क्योंकि सारे चैप्टर्स एक जगह पर नहीं मिलते हैं। कुछ कुछ चीज़ें पता होती हैं कि ये ये चीज़ें चलो ये मिल गया ये पढ़ लें, लेकिन सब कुछ नहीं मिल पाता था। तो आप लोग के लिए ना यहाँ पर एक ई बुक बनवाई गई है और इस ई बुक से आपका दूसरा जो डर है वो समाप्त किया गया है कि तैयार कैसे होगा, इतने ज़्यादा फैक्ट रहते हैं। तो इसमें हमने क्या किया है कि एक तो आपको हर एक चैप्टर से नीचे जस्ट चैप्टर एंड होने के बाद उसका प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है।
दूसरा ये किया गया है कि उसमें इमेजेस और एनिमेशंस ऐड किए गए हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा आसान हो जाता है आपको चीजों को याद करना। इन दो चीजों की वजह से ये ई बुक जो है बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव हो गया है और ये ई बुक पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिन जिन लोगों ने नहीं परचेज किया है अभी तक वो इसको जा करके परचेज कर लें। mjt ऐप पर आपको ये मिल जाएगा, या फिर आप जा करके इस नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे तब भी आपको बताया जाएगा कि कैसे आपको लेना है, कैसे क्या लेना है, ठीक है ना। तो ये पीडीएफ अगर आप पढ़ लोगे तो आपको स्टैटिक जीके बिल्कुल कहीं और से देखना ही नहीं पड़ेगा, कुल मिलाकर के झंझट ही खत्म, ठीक है। और CURRENT AFFAIRS तो आप जानते ही हो कैसा होता है। तो दो चीजों से आप दो अपना पोर्शन जीएस का समझ लो कि जो जीएस में आपके प्रॉब्लम होती थी ना, आप 70 टू 80% ऐसे ही सॉल्व कर लोगे। बाकी जो बचेगा, जो मतलब कि जो पुराना वाला जीके होता है ना, इतिहास भूगोल वाला, उसके लिए भी काम कर रहे हैं, उसके लिए भी कुछ लाते हैं भयंकर सा ही। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के नए अध्यक्ष कौन बने? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश विधानसभा के नए अध्यक्ष बन गए हैं कौन? कुलदीप सिंह पठानिया। कुलदीप सिंह पठानिया यहाँ पर आप देख पाओगे सीनियर कांग्रेस लीडर हैं और इनको 16वां स्पीकर नियुक्त किया गया है हिमाचल प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली का। वहां के नए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू बन के आए हैं। हिमाचल प्रदेश में भी विधानसभा का चुनाव हुआ था, उसमें कांग्रेस पार्टी ने जीत दर्ज करी थी, ठीक है। तो कुलदीप सिंह पठानिया 16वें अध्यक्ष होंगे। अगला, इमोइनु इरत्पा महोत्सव कहाँ मनाया गया? ये मनाया गया दोस्तों मणिपुर में। इमोइनु इरत्पा फेस्टिवल मणिपुर का प्रमुख फेस्टिवल होता है, अभी पहली बार लेकिन अभी आयोजित किया गया है, फर्स्ट टाइम, ठीक है, और काफी धूमधाम से सेलिब्रेट किया गया। मणिपुर के और महोत्सव की अगर बात करें, लाई हरोबा है, संतरा महोत्सव है, संगाई है, सिरुई लिली है, कचाई लेमन फेस्टिवल है, नाता संकीर्तन है। नाता संकीर्तन यहीं पर मैं लिख दे रहा हूँ, नाता संकीर्तन है, ठीक है। ये सभी फेस्टिवल जो है ये मणिपुर के हैं। चुनाव आयोग ने मैथिली ठाकुर को किस राज्य का स्टेट आइकॉन बनाया? तो चुनाव आयोग ने बिहार का दोस्तों मैथिली ठाकुर को बनाया है स्टेट आइकॉन, ठीक है, बिहार का। बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? बिहार खादी के पंकज त्रिपाठी बनाए गए हैं, ये भी याद रखिएगा, त्रिपाठी बनाए गए हैं, ठीक है ना, इनका भी नाम आप याद रखेंगे। तो यहाँ पर आप देख पाओगे मैथिली ठाकुर, आपने वीडियोज वगैरह इनकी देखी होगी। 2019 में मैथिली और उनके दोनों भाइयों को चुनाव आयोग ने मधुबनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, ठीक है। अगला है, हाल ही में उड़ीसा ने किस मिशन के लिए वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जीता? तो उड़ीसा का जागा मिशन जो है इसने वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जीत लिया है। द प्रिंट का आपके सामने आर्टिकल है। जागा मिशन जो है ना एक्चुअली में उड़ीसा का एक बहुत ही प्रमुख एक मिशन है जिसका उद्देश्य है कि झुग्गी झोपड़ियों को खत्म करना। और उड़ीसा ने लक्ष्य भी रखा है कि 2023 का अंत होते होते झुग्गी मुक्त होने वाला ये भारत का पहला राज्य बन जाएगा। इसी को देखते हुए यूनाइटेड किंगडम स्थित एक संस्था है हैबिट, वर्ल्ड हैबिटेट, इसके द्वारा इसे वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड दिया गया है। अगला, राष्ट्रपति ने कहां पर संविधान उद्यान का उद्घाटन किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने राजस्थान में कॉन्स्टिट्यूशन गार्डन का उद्घाटन किया है। राष्ट्रपति देख पाओगे यहाँ पर आर्टिकल है बिजनेस स्टैंडर्ड का, President Murmu to inaugurate constitution park in Rajasthan Raj Bhavan. Rajasthan के राजभवन में इसका उद्घाटन किया गया है, ठीक है। और इसमें साथ ही साथ इन्होंने मयूर स्तंभ, राष्ट्रीय ध्वज स्तंभ, महात्मा गांधी, महाराणा प्रताप आदि की प्रतिमाओं का भी उद्घाटन किया है। विश्व का पहला ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ शुरू किया गया? ये केरल में शुरू किया गया है। विश्व का सबसे बड़ा है ये ताड़ के पत्तों वाला पांडुलिपि म्यूजियम। कहाँ पर खोला गया है? तिरुवनंतपुरम, केरल में, ठीक है। चलिए अगला, हाल ही में किस खिलाड़ी ने रणजी ट्रॉफी में पहले ओवर में हैट्रिक विकेट लेकर के इतिहास बनाया? दोस्तों जयदेव उनादकट ने रणजी ट्रॉफी मैच में पहले ही ओवर में हैट्रिक लगा करके एक नया रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है। जयदेव उनादकट ये हैं, ठीक है। रणजी ट्रॉफी घरेलू ट्रॉफी है और घरेलू ट्रॉफियों में सबसे प्रमुख ट्रॉफी मानी जाती है, सबसे बड़ी ट्रॉफी समझ लो एक प्रकार से। तो उसमें सौराष्ट्र टीम के जो कैप्टन हैं जयदेव उनादकट, इन्होंने ये कारनामा करके एक नया रिकॉर्ड बनाया हुआ है। पिछली बार के अगर विजेता की बात करें तो वो मध्य प्रदेश है। अभी चल रही है अब की बार वाली प्रतियोगिता। शुरुआत कब हुई थी? 1934 से हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में अगर पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले पहले गेंदबाज पूछा जाए भारतीय, तो आप बताएंगे इरफान पठान, ठीक। ये सभी कुछ स्टैटिक जो रिलेटेड पॉइंट है इनको भी आप ध्यान से देखा करो। असम सरकार का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव, इसे किसे सम्मानित किया गया? तो असम वैभव से दोस्तों डॉक्टर तपन सैकिया जी को सम्मानित किया गया है। देख पाओगे आर्टिकल है आपके सामने, Assam announces recipient of state highest civilian award for 2022 to 2023, Assam Vaibhav conferred to doctor Tapan Saikia. अच्छा, इनको तो मिला है डॉक्टर तपन सैकिया को असम वैभव। इसके अलावा पिछली बार अगर पूछा जाए असम वैभव किसे मिला था, तो वो मिला था रतन टाटा को, रतन टाटा जी को। असम सरकार भी पद्म पुरस्कारों की ही तर्ज पर असम पुरस्कार की घोषणा करता है, हर साल अब देना शुरू कर किया हुआ है। तो वहां पर भी असम भूषण, असम रत्न वगैरह दिए जाते हैं, असम वैभव वगैरह टाइप के, ठीक है ना। बस इनका नाम अलग अलग है। क्या क्या नाम अलग है? जैसे ये जो सबसे बड़ा वाला होगा इसका, उसे कहेंगे असम वैभव, दूसरा वाला जो होगा उसे असम सौरभ कहेंगे, तीसरा वाला जो होगा उसे असम गौरव कहेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर सबके नाम भी मैंने लिखे हुए हैं, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के पढ़ सकते हो। वीडियो लंबी चली जाएगी इसलिए सबका नाम पढ़ेंगे नहीं यहाँ पर, ठीक है ना। अगला, किस देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया के पहले टीके के उपयोग को मंजूरी दी? तो अमेरिका ने दोस्तों मधुमक्खियों के लिए पहला टीका बनाया हुआ है और इसको मंजूरी भी मिल चुकी है, ठीक है। एक्चुअली में वहां मधुमक्खियों की वजह से कुछ रोग फैलने शुरू हो गए थे, तो इस वजह से उनसे बचने के लिए बैक्टीरियम पेनिवेसिलिस से बचने, बचने के लिए इसने एक वैक्सीन तैयार करी और इसको मंजूरी भी मिल चुकी है वहां के द्वारा। तो दुनिया का पहला टीका हुआ ये, ठीक है।
निक्केई एशिया रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा ऑटो बाजार वाला देश कौन बना? तो सबसे बड़ा ऑटो बाजार वाला देश चाइना है। भारत इस मामले में आ गया है तीसरे नंबर पर, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे India surpass Japan to become third largest auto market globally. India ने जापान को पीछे कर दिया है। चाइना टॉप पर है, सेकंड पर अमेरिका है और भारत तीसरे नंबर पे है आज के टाइम पर दुनिया का ऑटो बाजार के मामले में। अवतार की रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं को रोजगार देने के मामले में शीर्ष पर कौन है? तो महिलाओं को रोजगार देने के मामले में आज चेन्नई टॉप पर है। चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी है, तो महिलाओं को रोजगार देने के मामले में ये टॉप पर है, ठीक है ना। बिजनेस स्टैंडर्ड का आर्टिकल आपके सामने है और इसमें सेकंड पर पुणे है, फिर बेंगलुरु, फिर हैदराबाद, मुंबई वगैरह ऐसे है। ये रिपोर्ट जारी किसने किया था? अवतार ने जारी किया था। हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक रिवोल्यूशनरीज लॉन्च की गई? तो रिवोल्यूशनरीज पुस्तक लिखा है दोस्तों संजीव सान्याल ने। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है संजीव सान्याल की रिवोल्यूशनरीज, ठीक है, और इसे लॉन्च किया है इन्होंने। इनकी और भी पुस्तकें आ चुकी हैं क्योंकि ये फेमस राइटर हैं। The land of seven rivers, the ocean of churn, the incredible history of Indian geography, ये सभी इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। कहां पर पहली बार formula E world championship race का आयोजन किया जाएगा? तो ये आयोजन होगा हैदराबाद में। अगले महीने यानी फरवरी में फार्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप आयोजित होगा और हैदराबाद पहली बार ये होस्ट करेगा, ठीक है, फार्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप। आप फार्मूला एफ वन सुने होंगे, एफ वन दूसरा होता है, उसी का छोटा भाई होता है ई वर्ल्ड चैंपियनशिप, ठीक है ना, फार्मूला का। अब ई वर्ल्ड चैंपियनशिप, ई से आप इलेक्ट्रिकल लगा लेंगे, जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होता है ना ईवी, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ये रेस होगा एक प्रकार से, उसको बढ़ावा दिया जाना है। साल का ये सीजन का तीसरा होगा, पहले दो जो होंगे वो मैक्सिमो मैक्सिको सिटी और रियाद में होंगे। हैदराबाद वर्ल्ड ग्रीन सिटी का भी अवार्ड जीत चुका है। किस बैंक ने जहां बंधन वहां ट्रस्ट अभियान शुरू किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में बंधन बैंक ने जहां बंधन वहां ट्रस्ट अभियान शुरू किया और इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया सौरभ गांगुली को। बंधन बैंक के बारे में बात करें 2001 में अभी स्थापित हुआ था, कोलकाता में हेडक्वार्टर है। अनूप कुमार सिन्हा जी चेयरमैन हैं, जबकि एमडी और सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष। एमडी और सीईओ का नाम पूछा जाता है। एशिया प्रशांत डाक संघ के महासचिव कौन बने? तो वो बन गए हैं डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह। एशिया प्रशांत डाक संघ के ये महासचिव बने हुए हैं, ठीक है, एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन के, जिसे अप्पू कहा जाता है। तो 2022 सितंबर में इनको बैंकॉक में जो तेरहवीं अप्पू कांग्रेस आयोजित हुई थी उसमें महासचिव इनको चुना गया था और एक जनवरी से अब अपना पद संभाल लिए हैं अगले चार सालों तक। पहले भारतीय भी बने हैं। भारत के उन्यासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो उन्यासीवें नंबर के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं एम प्राणेश। एम प्राणेश भी हैं तमिलनाडु के और ये उन्यासीवें नंबर के चेस के ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। नॉर्वे के ग्रैंड मास्टर फ्रोड अलो आलसेन को हरा करके इन्होंने 2500 अपनी येलो रेटिंग प्राप्त की और जैसे मैं आपको कहते आया हूं 2500 रेटिंग प्राप्त करने के बाद ग्रैंड मास्टर का तमगा मिल जाता है। तो भारत में अब आज के टाइम पर उन्यासी ग्रैंड मास्टर हो चुके हैं। पिछले कुछ ग्रैंड मास्टर के नाम यहाँ पर आपके सामने लिखे हुए हैं। अगला।
छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो छब्बीसवें युवा राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन दोस्तों ये कर्नाटक में इस बार किया गया। युवा महोत्सव एक्चुअली में युवा दिवस के अवसर पर आयोजित किया जाता है और युवा दिवस कब होता है? 12 जनवरी को। भारतीय युवा दिवस या कहीं राष्ट्रीय युवा दिवस होता है, स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर। तो इसके अवसर पर दोस्तों अभी पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया नेशनल यूथ फेस्टिवल, कहाँ पर? हुबली में, ठीक है। हुबली कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। अच्छा, एक है हुगली, ये हुगली नदी का नाम है, ये कहाँ पर है? ये कोलकाता में है, ठीक है, कोलकाता में। और एक है हुबली, हुबली कर्नाटक में पड़ता है, ठीक। तो कंफ्यूज ना होना दोस्त, ओके। अच्छा, राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी और विश्व युवा दिवस 12 अगस्त, ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला, द रेजिस्टेंस फ्रंट को आतंकवादी संगठन घोषित किया गया, ये किस राज्य में ज्यादा एक्टिव है? तो ये जम्मू कश्मीर में ज्यादा एक्टिव है द रेजिस्टेंस फ्रंट या कहें टीआरएफ। टीआरएफ जो है ये आतंकवादी संगठन अब केंद्र सरकार ने इसको घोषित कर दिया है। ये लश्कर तैयबा के द्वारा ही फंडेड एक आतंकी संगठन बनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश कौन सा है? तो थीम देश है इस बार स्पेन। स्पेन को अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले में थीम कंट्री चुनी गई है। अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता जो पुस्तक मेला होता है इसको publishers and book sellers guild के द्वारा आयोजित किया जाता है। इस बार 31 जनवरी से 12 फरवरी तक ये चलेगा सेंट्रल मेला, सेंट्रल पार्क मेला ग्राउंड में। किस राज्य सरकार ने राजस्व पुलिस प्रणाली को समाप्त किया? तो उत्तराखंड राज्य सरकार ने अब जो अंग्रेजों के शासनकाल से, अंग्रेजों के टाइम से चल रही आ रही राजस्व पुलिस प्रणाली थी, उसको अब समाप्त करने का फैसला लिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे एएनआई का आर्टिकल है, Uttarakhand government abolish system of revenue policy, ठीक है। तो रेवेन्यू जो पुलिस प्रणाली थी उसको इन्होंने समाप्त कर दिया है। अच्छा, आप लोग के लिए ना ब्रह्मोस ई बुक लाई गई है। ये ब्रह्मोस ई बुक हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। ये करंट अफेयर का मटेरियल है। इंग्लिश के लिए यहाँ पर देखो इंग्लिश का इमेज आपको इमेज दिखाया गया है। ब्रह्मोस का जनवरी से दिसंबर तक का पूरा का पूरा कंटेंट रहता है। और इसमें डिटेल खास बात ये होती है कि चैप्टर वाइज डिटेल कंटेंट रहता है, तो सारी चीजें डिटेल में रहती हैं और चैप्टर बाय चैप्टर रहती हैं, जिससे आप टारगेट बना बना करके एक एक चैप्टर करके पढ़ोगे और तैयार कर लोगे उन सभी चीजों को। और करंट अफेयर की ई बुक मैं चार सालों से लॉन्च कर रहा हूँ, तो चार सालों में आप लोग का भरपूर प्यार और सहयोग मिला हुआ है। और इसकी ई बुक भी आ चुकी है इंग्लिश में, तो आप इसको ले सकते हैं। हिंदी के लिए मैंने बुक लाई हुई थी, तो जो लोग बुक नहीं लिए हैं वो लोग बुक परचेज कर सकते हैं। इंग्लिश वाले स्टूडेंट के लिए इस बार बुक नहीं ला पाया मैं, इस वजह से अब इंग्लिश वाले स्टूडेंट इस ई बुक से अपना काम चला सकते हैं इस बार के लिए फिलहाल, ठीक है। अगला, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? तो ये 9 जनवरी को मनाया गया, क्योंकि 9 जनवरी को 1915 में महात्मा गांधी जी वापस भारत आए हुए थे। उन्हीं की याद में हम लोग मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। और इस बार प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन जो आयोजित किया गया, क्योंकि हर साल आयोजित किया जाता है, सत्रहवां संस्करण था, ये आयोजित किया गया इंदौर में।
ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस पेज को आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पेज, पेज, क्योंकि एक क्वेश्चन तो यहाँ से बनेगा कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, दूसरा यहाँ से बनेगा कि कहाँ पर इसका सम्मेलन आयोजित हुआ, तीसरा ये पूछा जाएगा कि कौन सा संस्करण था, चौथा पूछा जाएगा थीम क्या थी, तो थीम थी diaspora reliable partners for India's progress Amritkaal. चौथा आपसे पूछा जाएगा कि मुख्य अतिथि बता दो कौन थे, पांचवा है सॉरी, पांचवा पूछा जाएगा मुख्य अतिथि कौन थे, ठीक है, तो आप बताएंगे गुयाना गणराज्य के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली मुख्य अतिथि थी और सूरीनाम गणराज्य के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद ओखली, संतोखी ये विशिष्ट अतिथि थे, ठीक है ना। और अगर मान लो छोटे लेवल का एग्जाम है तो पूछा जा, पूछा जा सकता है कि क्यों मनाया जाता है। तो छह क्वेश्चन इसी एक पेज से आपको मिल जा रहे हैं, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरीके से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बना? तो ये भी बन गया है केरल। भारत का पूरी तरीके से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य भी केरल ही है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख पाओगे Kerala become country's first fully digital banking state. अच्छा, केरल में क्या हुआ है कि सभी जिलों में कम से कम एक बचत और चालू खाते को डिजिटाइज कर दिया है। और अभी केरल का ही पोलमपारा ग्राम पंचायत जो है ये पूरी तरीके से डिजिटलीकृत गांव भी बना था। और 2021 में त्रिशूर जो है ये केरल का पूरी तरीके से डिजिटल बैंकिंग लागू करने वाला पहला जिला बना था। पहला गांव, पहला जिला, पहला राज्य ये केरल है सब, ठीक। अगला, हाल ही में कहां पर अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव शुरू हुआ? तो पतंग महोत्सव दोस्तों ये गुजरात में ही आयोजित होता है। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 ये गुजरात में शुरू हुआ और गुजरात में ही आयोजित किया जाता है मकर संक्रांति के अवसर पर। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का होता है, अड़सठ से ज्यादा देश इस बार इसमें हिस्सा लिए। इस बार की थीम गुजरात पर्यटन ने डिसाइड की है, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, यानी one earth one family one future, ठीक है। पतंग महोत्सव अहमदाबाद में उन्नीस सौ नवासी से ही आयोजित किया जा रहा है और इसके पीछे का इतिहास बहुत पुराना है। बताया जाता है कि भारत में जब फाह्यान और ह्वेनसांग आए थे, इन्होंने ही ये पतंग वाला जो सिस्टम है, गेम है, इन्होंने ये भारत को दिया था, भारत में शुरू किया था। अगला, किस राज्य के पूर्व राज्यपाल केसरी नाथ त्रिपाठी का निधन हो गया? तो केसरी नाथ त्रिपाठी जी दोस्तों ये बिहार और पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल रह चुके थे और इनका अभी निधन हो गया है। ए और बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ये भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे थे और इसके अलावा उत्तर प्रदेश विधानसभा के भी अध्यक्ष रहे थे, तो इनका निधन हो गया है। ये उससे पहले एक वकील थे, बहुत ही सीनियर अधिवक्ता रहे, तो मतलब कई पद में ये रहे और बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी थे। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
सार्वजनिक उद्यम सर्वेक्षण 2021-22 में सेवा क्षेत्र में शीर्ष पर कौन सी है? तो देखो सेवा क्षेत्र में अभी तो मैंने कुछ देर पहले आपको बताया कि सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमाने वाली कौन सी कंपनी, अभी देखो यहाँ पर आ गया सेवा क्षेत्र में टॉप पर कौन है, तो सेवा क्षेत्र में टॉप पर है power grid, power grid corporation India limited यानी पीजीसीआईएल। तो पीजीसीआईएल जो है ये सेवा क्षेत्र में भारत की सबसे बड़ी सरकारी कंपनी बन गई है। ये भी एक महारत्न कंपनी है, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी, गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है, हरियाणा में, और कांदीकुप्पा श्रीकांत इसके महासचिव हैं। महाराष्ट्र ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 किसने जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों टालोन ग्रिक्सपुर ने। टालोन ग्रिक्सपुर, यहाँ पर आप देख पाओगे टालोन ग्रिक्सपुर ये अपना पहला एटीपी वर्ल्ड टूर टाइटल जीते हैं और महाराष्ट्र में ये इकलौता ही एटीपी वर्ल्ड टूर होता भी है, मतलब भारत में इकलौता केवल महाराष्ट्र में ही होता है। टाटा इसका टाइटल स्पॉन्सर हुआ करता है। तो टाटा ओपन महाराष्ट्र में ये हुआ है और इसको जीत लिया है इन्होंने, ठीक है। ये नीदरलैंड के रहने वाले हैं, याद रखिएगा। भारत में अगर पूछा जाए कि इकलौता ये एटीपी टूर्नामेंट कहाँ पर होता है तो आप बताएंगे महाराष्ट्र में होता है। कहाँ पर? पुणे में। तो दो से सात जनवरी के बीच में भी किया गया। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का भारत में पहला सिटी कौन सा है या फिर इकलौता सिटी कौन सा है जहां पर फार्मूला ई रेसिंग होगी, अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया हैदराबाद, ठीक है ना। चलो अगला, एटीपी मतलब होता है एसोसिएशन टेनिस प्रोफेशनल, ठीक है ना। पेटीएम पेमेंट बैंक के नए सीईओ कौन बने? पेटीएम पेमेंट बैंक के नए सीईओ बन गए हैं सुरिंदर चावला। पेटीएम एक है और एक उसका है पेटीएम पेमेंट बैंक, ठीक है, वो पेमेंट बैंक है, पेटीएम उसका पेरेंट कंपनी है। वैसे पेटीएम की पेरेंट कंपनी है 197 कम्युनिकेशन। तो पेटीएम ने अपना पेटीएम पेमेंट बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया है सुरिंदर चावला को। इसके लिए आरबीआई की मंजूरी भी मिल चुकी है। कोई भी बैंक हो, चाहे पेमेंट बैंक हो, उसको अगर एमडी और सीईओ अपना बदलना है तो आरबीआई की मंजूरी लेनी पड़ती है, तो ये मंजूरी भी इनको मिल चुकी है। पेटीएम की स्थापना 2010 में हुई थी, विजय शेखर शर्मा सीईओ हैं, नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। अगला, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 के लिए थीम क्या जारी की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जैसा कि हम सबको पता है 28 फरवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, लेकिन उसके एक महीने पहले से ही थीम की घोषणा की जाती है। इस बार की जो थीम है वो है वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान, यानी global science for global wellbeing. बहुत इंपॉर्टेंट थीम है, इसको आप याद रखेंगे। नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को हम लोग मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 28 फरवरी को ही दोस्तों सीवी रमन ने रमन इफेक्ट की खोज की घोषणा की थी 28 फरवरी 1928 में। आगे चल करके उनको 1930 में इसी के लिए नोबेल प्राइज भी मिला था। ठीक, तो हम लोग 1986 से 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाते आ रहे हैं। अगला, हाल ही में किसने हॉकी गेंद से दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक बनाई? तो इसको बनाया है सुदर्शन पटनायक ने। हॉकी की गेंदों से दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक है ये। सुदर्शन पटनायक ये जाने माने सैंड आर्टिस्ट हैं और इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है। पद्मश्री सैंड आर्टिस्ट वो होता है जो सैंड पर आर्ट बनाता है, ठीक है, यानी रेत पर आर्ट बनाता है। आपने बहुत सारी तस्वीरें देखी होंगी सोशल मीडिया पर, ठीक है। तो इन्होंने एक हॉकी स्टिक बनाई हुई है जिसमें पांच हजार बॉल्स का यूज किया गया है, पांच हजार हॉकी बॉल्स का यूज किया गया है। अब एक इंपॉर्टेंट बात, हॉकी का ही स्टिक क्यों बनाया इन्होंने? क्योंकि हॉकी का वर्ल्ड कप चल रहा है और हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन उड़ीसा में ही हो रहा है और उड़ीसा के ये हैं भी, तो उड़ीसा में ही इन्होंने बनाया है। 105 फीट लंबा है। 2014 में इनके कामों को रिकॉग्नाइज करते हुए भारतीय सरकार ने इनको पद्मश्री से सम्मानित किया था। इनके नाम एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है सबसे ऊंचे रेत महल के निर्माण के लिए। अगला, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की नई रैंकिंग आई है और इसमें भारत जो है अब पहुंच गया है पचासवें स्थान पर। पहले सतासीवें पर था, इस बार अब पचासवें पर आ गया है। टॉप पर जापान बना हुआ है, वहीं सिंगापुर दूसरे पर आ गया है। जापान और सिंगापुर पहले दोनों टॉप पर था, लेकिन जापान अभी के टाइम पर है और सिंगापुर जो है ये साउथ कोरिया के साथ दूसरा स्थान एंजॉय कर रहा है। तीसरे पर जर्मनी है और स्पेन है। 190, ये देखो ये जो कंट्रीज लिखी गई है ना, ये एक्चुअली में लिखी गई हैं वीजा एक्सेस कंट्रीज, यानी इतने देशों का वीजा एक्सेस इन्हें प्राप्त है। वैसे तो मैंने आपको इस पर वीडियो भी दी हुई है जिसमें पूरा आपको प्रकरण बताया है कि कैसे क्या होता है। फिलहाल यहाँ पर भी मैं आपको मोटा मोटा बता दे रहा हूं। जैसे यहाँ पर भारत की रैंक पचासीवीं है और लिखा गया है कि भारत उनसठ देशों का वीजा एक्सेस प्राप्त किया हुआ है, यानी भारत के पास उनसठ देशों का वीजा एक्सेस है। यानी उनसठ देशों में जाने के लिए भारतीय नागरिकों को कोई भी पास वीजा नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है, पासपोर्ट ही केवल लेकर के जाना है, वीजा नहीं लेना पड़ेगा, क्योंकि उन देशों में भारतीय नागरिकों के लिए फ्री वीजा एक्सेस है। ऐसे ही जापान का अगर आपके पास पासपोर्ट है, आप जापानी हो, तो एक सौ तिरानवे देशों में जाओगे तो आपको वीजा नहीं लेकर जाना पड़ेगा, उस देश से वीजा नहीं लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप पाकिस्तान के हो और जाते हो कहीं देशों में, तो दुनिया भर में केवल बीस या इक्कीस देश ऐसे हैं जो आपको फ्री वीजा एक्सेस देंगे। बाकी देशों में आपको वहां से मंजूरी लेनी पड़ेगी, वहां का वीजा बनवाना पड़ेगा, और जो कि एक बहुत ही लॉन्ग और टिपिकल प्रोसेस होता है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर माइकल पात्रा का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ाया गया? तो माइकल पात्रा अब एक वर्ष के लिए और आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का पद संभालेंगे। इनको भारत सरकार ने दोस्तों नियुक्त किया है। इनका कार्यकाल एक प्रकार की से एक साल के लिए बढ़ाया हुआ है। दोस्तों एक होता है आरबीआई का गवर्नर, उसके अंडर में होते हैं चार डिप्टी गवर्नर, ठीक है, अंडर में नहीं कहेंगे, उनकी एक कहे कि संस्था में, बॉडी में डिप्टी गवर्नर चार होते हैं।
वर्तमान में चार डिप्टी गवर्नर कौन कौन है? एम के जैन है, डॉक्टर माइकल पात्रा हैं और एम राजेश्वर राव हैं, टी रवि शंकर हैं। तो शक्तिकांत दास जी जो कि गवर्नर हैं, बाकी ये लोग डिप्टी गवर्नर हैं। शक्तिकांत दास जी पच्चीसवें गवर्नर हैं। क्लियर है? चौबीसवें गवर्नर कौन थे? उर्जित आर पटेल, जिनके टाइम पर हुई थी नोटबंदी, और नोटबंदी पर भी आया था फैसला। फैसला कैसे? चार अनुपात एक में। एक वाला अनुपात किसका? जस्टिस बीबी नागरत्ना। बीबी नागरत्ना कौन होंगी? ये जाकर के सीजीआई बनेंगी। कब बनेंगी सीजीआई? ये बनेंगी 2027 में। 2027 के अलावा और किस देश में महिला सीजीआई बनने वाली हैं अभी कोई? तो आयशा मलिक बनेगी। कहां पर बनेगी? पाकिस्तान में। कब बनेगी? 2030 में बनेगी। ठीक है, अब आरबीआई के बारे में मुझसे मत शुरू करवाना, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ विजेता अब्दुल रहमान राही का निधन हो गया। ये किस वर्ष ज्ञानपीठ पुरस्कार जीते थे? तो अब्दुल रहमान राही बहुत ही फेमस पर्सनालिटी थे, जम्मू कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता थे। तो इनका अभी निधन हो गया है। इन्हें 2007 में मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार। ठीक है, इनका अट्ठानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। अच्छा, इनको पद्मश्री भी मिल चुका है। पद्मश्री से इन्हें 2000 में सम्मानित किया गया था, सन 2000 में। ओके, 1961 में इनको नवरोज ए सबा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका था। तो प्रोफेसर रहमान राही, इनका निधन हो गया है। ये बाबा फरीद की रचनाओं का कश्मीरी में अनुवाद करने के लिए भी बहुत फेमस हुए थे। अगला, हाल ही में लॉन्च हुई पुस्तक जादूनामा के लेखक कौन है? तो जादूनामा जो पुस्तक है जो जावेद अख्तर के ऊपर लिखी गई है, लेकिन इसको लिखा है अरविंद मंडलोई ने। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन हो सकता है। जादूनामा जो पुस्तक है ये अगर पूछा जाए किसके ऊपर लिखी गई है तब आप बताएंगे जावेद अख्तर की लाइफ पर लिखी गई है, लेकिन लिखा किसने है? अरविंद मंडलोई ने लिखा हुआ है। जावेद अख्तर आकर के खुद अपना ये बुक का विमोचन किए थे, लेकिन लिखा है अरविंद मंडलोई ने, ध्यान रखिएगा। अगला, अच्छा, जावेद अख्तर के बारे में बात करें तो पद्मश्री और पद्म भूषण से ये सम्मानित हो चुके हैं और जाने माने ये लेखक और गायक भी हैं, रहे हैं। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने स्कूलों में किस भाषा को शामिल करने का फैसला लिया? तो ऑस्ट्रेलिया में अब पंजाबी पढ़ाई जाएगी बच्चों को। वहां के स्कूलों में पंजाबी लैंग्वेज को मंजूरी मिली है ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट को कि वहां के स्कूल बच्चों को पंजाबी पढ़ाया जाए। एक्चुअल में ना पंजाबी जो है ना ये कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज्यादा रहते हैं, तो वहां पर अभी के टाइम पर ऐसा देखा जा रहा है कि दो लाख उनतालीस हजार से ज्यादा लोग जो हैं वो घर में पंजाबी यूज करते हैं। तो इसको देखते हुए वहां के बच्चों को अब एक पंजाबी लैंग्वेज का भी ऑप्शन दिया जाएगा स्कूलों में, ठीक है ना। तो ये वहां के जो शिक्षा मंत्री हैं सू एलेरी, इन्होंने घोषणा करी हुई है। अगला, पीएम मोदी ने 13 जनवरी 2023 को कहां से गंगा विलास लग्जरी क्रूज को हरी झंडी दिखाई? तो गंगा विलास लग्जरी क्रूज जो कि अभी बहुत ज्यादा चर्चे में रही थी, वाराणसी से पीएम मोदी ने इसको हरी झंडी दिखाई। ये वाराणसी से जाएगी डिब्रूगढ़, ठीक है, निकल चुकी है डिब्रूगढ़ की तरफ। डिब्रूगढ़ पड़ता है असम में, ठीक। 3200 किलोमीटर की ये यात्रा तय करेगी। अब 3200 किलोमीटर ऐसा नहीं है कि 3200 किलोमीटर सर कैसे वाराणसी से असम में 32 किलोमीटर हो जाएगा, जबकि पृथ्वी का, सॉरी भारत का जो आ, आप लंबाई चौड़ाई देखते हो तो वो भी बत्तीस सौ के आसपास में ही है। तो देखो ऐसा है ना कि ये जाएगा पहले बांग्लादेश और बांग्लादेश से फिर जाएगा, उसके बाद तब पहुंचेगा असम। कुछ इस प्रकार से इसकी यात्रा होने वाली है। तो ये फिलहाल लग्जरी क्रूज है और लाखों में इसका किराया है, आप ठीक है, तो ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है नहीं। सत्ताईस रिवर सिस्टम को ये क्रॉस करता हुआ उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश और असम की यात्रा करवाता करवाएगा। पच्चीस अलग अलग नदियों से गुजरेगा। ठीक, आगे देखते हैं। दुनिया का सबसे लंबा ये नदी क्रूज है, रिवर क्रूज। अगला प्रसिद्ध पर्व लोहड़ी किस राज्य में मनाया गया? तो देखो लोहड़ी जो है ना, ये हरियाणा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब जैसे राज्यों में मनाया जाता है मकर संक्रांति के अवसर पर। त्योहार वही है, बस अलग अलग नामों से सेलिब्रेट किया जाता है अलग अलग जगह। और इस पर मैंने आपको वीडियो में डिटेल में बताया भी था कि सब जगह अलग अलग नाम से अलग अलग कैसे मनाते हैं। जैसे मकर संक्रांति के अवसर पर पोंगल मनाते हैं, इधर साउथ में चले जाओगे आप तो तमिलनाडु में पोंगल मनाते हैं जब जल्लीकट्टू आयोजित किया जाता है। ऐसे ही कर्नाटक में मकर संक्रमण मनाते हैं, केरला में मकर विलक्का मनाते हैं, ठीक है। उत्तरायण मनाया जाता है राजस्थान, गुजरात वगैरह में। पतंग महोत्सव यहीं पर होता है देखो गुजरात में इसी अवसर पर, ठीक है। उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में खिचड़ी कहा जाता है इसे, और असम में बिहू कहा जाता है। तो ये सभी अलग अलग नाम है, ठीक। अगला, किस राज्य ने 12 घंटे में 4500 पेनल्टी किक लगा करके Guinness book of world record बनाया? देखो इसको भी बनाया है केरल ने। केरल आज के टाइम पर हो गया है यूएई। यूएई में क्यों कह रहा हूं? यूएई का कहना होता है या तो पहला या तो सबसे बड़ा, ठीक है, या तो इकलौता। मतलब या तो पहला होगा या तो सबसे बड़ा होगा या तो इकलौता होगा। ये तीन कॉन्सेप्ट पर चलते हैं ये लोग, मतलब इतने ज्यादा रिकॉर्ड अपने पास रखते हैं। ऐसे ही आप देख रहे हो केरल भी लगातार रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड। इसी वीडियो में मैंने चार पांच रिकॉर्ड आपको गिना डाले केरल से। एक और रिकॉर्ड यहाँ पर इन्होंने बनाया, बारह घंटे में पैंतालीस सौ पेनाल्टी किक लगा करके Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करा लिया। और तो और यहाँ के जो खेल मंत्री हैं ये भी आ गए थे किक लगाने, एक किक ये भी लगा दी, एक पेनाल्टी किक, ठीक है। तो फिलहाल यू शराफ अली जो हैं ये पूर्व भारतीय खिलाड़ी रही हैं, इन्होंने उद्घाटन किक लगाई और केरल के जो खेल मंत्री हैं इन्होंने आखिरी पेनल्टी किक लगाई और एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट हो गया। भारत और किस देश के बीच वायु अभ्यास वीर गार्जियन 2023 शुरू हुआ? तो देखो अब तक भारत और जापान के बीच में धर्म गार्जियन हुआ करता था, जिमेक्स हुआ करता था। धर्म गार्जियन ये थल सेना का था और जिमेक्स जो था ये नौसेना का था, लेकिन वायुसेना का कोई अभ्यास नहीं हुआ करता था। तो अभी हाल ही में भारत और जापान के बीच में पहली बार हुआ ऐसा कि वीर गार्जियन के नाम से एक एयर एक्सरसाइज शुरू हुई है, ठीक है। एयर एक्सरसाइज, ये रहा अपना राफेलवा, ठीक है। तो एयर एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुई 16 से 26 जनवरी तक, पहला संस्करण था। और अभी धर्म गार्जियन हुआ था बेलगावी कर्नाटक में, जिमेक्स हुआ था बंगाल की खाड़ी में। अगला, पीयूष गोयल ने स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो इन्होंने मार्ग नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया है। पीयूष गोयल जी, आपको पता है ये वाणिज्य मंत्री हैं, अपने कॉमर्स मिनिस्टर हैं। तो इन्होंने मार्ग पोर्टल लॉन्च किया है स्टार्टअप को मेंटरशिप देने के लिए। मार्ग का मतलब होता है mentorship, advisory, assistant, resilience and growth. New Delhi में इसका उद्घाटन किया गया है। इससे समस्त सेक्टर्स के जो स्टार्टअप्स हैं, जो उद्यमी हैं, उनके बीच में मार्गदर्शन, मेंटरशिप प्रोवाइड की जाएगी। अगला क्वेश्चन, यूएई ने 28वें जलवायु सम्मेलन का अध्यक्ष किसे बनाया? तो दोस्तों यूएई इस बार कॉप 28 की करने जा रहा है मेजबानी। तो इसके लिए अपने देश में अच्छे तरीके से आयोजन हो सके, इसके लिए इन्होंने जिम्मेदारी सौंप दी है सुल्तान अल जाबिर को। सुल्तान अल जाबिर यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, ये अब प्रेसिडेंट होंगे, डेजिग्नेट होंगे कॉप 28 के लिए। कॉप 28 जो है वो 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक इस साल आयोजित करेगा, हुआ होगा और यूएई में होगा। पिछली बार वाला कॉप 27 कहां पर हुआ था? ये हुआ था मिस्र में, मिस्र के शर्म अल शेख में। और अभी ये ssc जीडी की पहले ही दिन में पूछ लिया गया, ठीक है। और मैं आपको हजारों बार इस चीज को बता चुका हूं। तो कॉप 28 यानी कॉप मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, 28 सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता यूएई कर रहा है, ठीक। आगे, सरकार ने ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहां पर स्थापित किया? तो केंद्र सरकार ने इसे स्थापित किया है शिलोंग में, मेघालय में। ऑनलाइन गेमिंग की इंडस्ट्री को, इसकी ग्रोथ को देखते हुए और इसने centre of excellence in online gaming ये शिलोंग में स्थापित करने की घोषणा करी हुई है, ठीक है। तो पहला ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होगा ऑनलाइन गेमिंग के लिए। ओके, अब ये थे क्वेश्चन दोस्तों monthly current affairs के। वीडियो आपने देख ली है और आई होप आपको पसंद भी आई है। अगर यहाँ तक तो आए हो तो मतलब पसंद आई है तभी रुके हो ना, नहीं तो कहाँ झेल पाते। तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, लाइक करके शेयर कर देना, ठीक है ना। और इसकी क्विज और पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड की जाती है, तो पीडीएफ भी जाकर के आप पढ़ लेना यहाँ से mjt ऐप से, और क्विज भी प्राप्त कर लेना। क्विज और पीडीएफ हर एक महीने की आप यहाँ पर प्राप्त कर पाओगे, हर एक दिन की प्राप्त कर पाओगे, और weekly भी आप प्रोवाइड किया जाने लगा है तो फिर आप weekly भी यहाँ पर सॉल्व कर पाओगे। क्लियर है? तो this is the end of the video. One liner चाहिए आपको तो टेलीग्राम का रुख कीजिए, ये सभी चीजों से हमसे जुड़ सकते हैं। मिलेंगे अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।